नमस्कार आप देख रहे हैं हर्याणा न्यूज अक्सप्रेस और मैं हूँ आपके साथ दीशा आये रुख करते हैं इस वक्त की बड़ी खबर की ओर हर्याणा के रवाडी शहर में एक घर में भी शनांग लग गई आग घर के फस्ट फ्लोर पर लगी थी आग को काबू पाने के चकर में घर के मालिक अपनी पतनी के साथ ही मकान में फस गए हलाकि आग की लपटे तेजी से फैलने के बाद जब पूडोसियों को पता चला तो पदी पतनी को बाहर निकाला गया सूचना के बाद दमकल की दो गाड़ें मोके पर पहुँची इसके बाद आग को भुजाने का काम शुरू किया गया करीब आदे घंटे की मिशकत के बाद आग पर काबू पा लिया गया दरसल महला खासा पूरा निवाशी अशोक कुमार अपनी पतनी सुदेश देवी के साथ घर पर ही मोजूद थे अचाना घर के फस्ट फ्लोर पर बने एक कमरे में आग लग गई अशोक कुमार ने पतनी के साथ मिलकर आग पर अपने हिस्तर पर काबू पाने की कोशिश भी की लेकिन आग तेजी से फैल दी चली गई पूरे महले में आग का धुआ फैलने के बाद आशोक के घर के बाहर लोगों की भीड जमा हो गई आसपास के लोगों ने आशोक कुमार को आवाज लगाई तो वहा उपर मकान में फसे हुए थे किसी तरह कुछ लोग घर के अंदर घुसे और दोनों को बाहर निकाला गया साथ ही इसकी सूचना दमकल विभाग को दी गई सूचना के बाद दमकल विभाग के गाड़ेया मोके पर पहुंची और काफी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया गया रेवाडी से हमारे समादाता अभानु शर्मखी रिपोर्ट हमारी यहां पर मोके पहुंचने में थोड़ा सा मतलब विलम होया क्योंकि बस्टेंड होके आई यहां पर जाम की स्थिति थी और जैसे ही हमारी गाड़ी यहां आई उन्होंने देखिया कि उपर की मंजिल पर जो है वाग लगी हुई है तो हमने यहां से पानी इतनी देर में क्योंकि घर में आग लगी थी तो हमने सोचै ककभी आसपास जो है वो गाटर पटाव की बनी हुई है तो उसकी वज़े से अब जो पटाव है यह पत्थर होता है और इन पे जब आग से गरम होता है और जैसे पानी लगता है तो यह चटक जाते हैं तो उपर हम मतलब जो पटाव के टुकडे थे वो भी जैसे गिरने लग रहे थे लेकिन फिर भी हमने जैसे साज से काम करते हुए और अंदर अब जो आग है वो बिल्कुल कंट्रोल में है आग जनी का कारण तो देखो या तो कोई सोर सर्किट होगा अभी तो हम कुछ नहीं कह सकते कि आग लगने का कारण क्या है लेकिन घर है इसमें कोई आई जात वो है ने किस इतने के कैमिकल का प्रियों किचन है वो किचन अलग है किचन में भी आग नहीं लगी है किचन में आग नहीं है किचन से पीछे की साइड में जो रूम था न उस रूम के अंदर आग है अब उसमें गरेलू समान जो रहता है लत्ते कपड़े वगेरा तो वो ही थे तो उनमें किस वज़े से आग लगी है वो तो अभी जाच का वीचे हैं हम देख के बताएंगे लेकिन आब जो है वो आग पूर्णते कंट्रोल में है